नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना। तो सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा येस बैंक के बारे में। देखिए बेसिकली येस बैंक के ऊपर, अ, जो अपडेट्स है कंटिन्यूसली येस बैंक के ऊपर भी, अ, प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर में सबसे ज़्यादा प्रेशर इसी कारण के ऊपर हो रहा है, क्योंकि यूएस में जो, अ, मतलब जो इंटरेस्ट रेट है उसको कम करने का अनाउंसमेंट भी किया जा रहा है। उसके साथ साथ जापान भी मतलब जापान भी खुद के जो इंटरेस्ट रेट है फर्स्ट टाइम वो इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने का कोशिश कर रहे हैं, तो मतलब बढ़ाने का अनाउंसमेंट भी कर रहा है। तो ये जो कुछ न्यूज़ है ग्लोबली मार्केट में, साथ ही साथ और भी एक बड़ा न्यूज़ आ रहा है कि इसराइल के साथ ये ईरान के साथ युद्ध स्टार्ट होने वाला है। तो इस तरीके से कुछ ग्लोबली मार्केट में एक बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट हो रहा है, जिसके चलते है सिर्फ इंडिया में नहीं ऑल ओवर वर्ल्ड मार्केट में सारे कंट्रीज़ के मार्केट के ऊपर बिग प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले। तो मुझे लगता है जो सिचुएशन बना है उस सिचुएशन के बेसिस में कंपनी के ऊपर, अ, जर्नी होने के लिए, कंपनी के ऊपर, हम्म, आगे बढ़ने के लिए थोड़ा सा प्रेशराइज बनेगा, क्योंकि, अ, ग्लोबली मार्केट में कोई भी नेगेटिव न्यूज़ आए तो इंडियन में सारे मार्केट्स के, सारे कंपनीज के ऊपर एक big, uh, correction and big pressurise बनता हुआ देखने को मिलता है। तो क्या सही में इस टाइम में कंपनी के ऊपर एग्जिट करने करके बाहर हो जाना चाहिए? बिल्कुल नहीं, क्योंकि मार्केट में यही तो आपको सीखना है कि जब नेगेटिव न्यूज़ आए तो मार्केट में जब फॉल देखने को मिले तो वॉरेन बफेट जी का उस बात को याद रखना कि अच्छे कंपनी आपको सस्ते में मिलेगा, अच्छे कंपनी आपको सस्ते में मिलेगा और इस सस-, सस्ते में मिलने के, अ, कारण में आपको हमेशा अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। गलती पब्लिक क्या करते हैं, पब्लिक ये करते हैं कि अच्छे कंपनी के ऊपर भारी भरकम गिरावट हुआ और उन्होंने टॉप के बाई करके रखे थे, नीचे आया तो एग्जिट कर लिया और 20-30% का लॉसेस लेकर एग्जिट कर लिया। अगर वही लेवल में वो फिर से एवरेज कर लेता तो यहाँ पे ऊपर जाने के बाद उसका अच्छा खासा प्रॉफिट भी हो जाते। तो कहने का मतलब है कि जो लोग सोचता है कि चलो मैं, अ, एग्जिट कर लेता हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा लॉस हो जाएगा, तो वो लोग हमेशा लॉसेस में ही रहते हैं। और जो लोग समझदार है, जो लोगों को पता चल चुका है कि कंपनी आज नहीं तो कल ऊपर ही जाएगा, ऐसे कभी ऐसे दिन हुआ नहीं कि कंपनी नीचे रह, रह चुके हैं। हाँ, अगर वो कंपनी बेकार है तो वो अलग बात है। क्या सही में येस बैंक बेकार है? क्या सही में येस बैंक अच्छा है? चलो एक पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले क्वार्टरली अगर रिजल्ट देखा जाए तो कंपनी के ऊपर आशा नहीं किया जा रहा था कि इतना शानदार कंपनी खुद को रिप्रेजेंट करेगा। रेवेन्यूज बहुत शानदार हुआ, उसके साथ साथ एक्सपेंस को मिटाने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट भी देखा जाए तो 347 से लेकर 500 तक कंपनी के ऊपर नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। उसी तरीके से अगर एनपीए के बारे में बात करें तो आज तक की सबसे लोएस्ट एनपीए इस बार कंपनी के ऊपर देखने को मिला, जो 0.50 के परसेंट के आसपास है। मतलब एनपीए एकदम ना के बराबर हो चुके हैं, एनपीए एकदम मतलब ना के जैसा देखने को मिले। तो बहुत कम एनपीए हो चुके हैं। उसके साथ साथ ये भी देखा जाए तो कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट भी किए करके रखा है। तो बेस्ट तरीके से इन्वेस्टमेंट भी देखने को मिला। एफ I के पास सत्ताईस परसेंट, डी एस के पास थर्टी एट परसेंट और पब्लिक के पास थर्टी फोर परसेंट। तो बेस्ट तरीके से इन्वेस्टमेंट देखने को मिला है। अभी चलो एक गुड पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। वो गुड पॉइंट्स क्या है, ध्यान से चीज़ों को देखना तो आपको और भी क्लियर हो जाएगा। आप यहाँ पे एक चीज़ नोटिस, डेटा को नोटिस करना कि जो, जो ट्रेजरी है इसका, वो ट्रेजरी से कंपनी पिछले सालों में, अगर लास्ट थ्री क्वार्टर्स का डेटा दिखा दूँ, हाँ आप देख सकते हैं पिछले साल में क्या था ट्रेजरी 189, मतलब यहाँ पे मैं करोड़ में कन्वर्ट कर दूँ तो यहाँ पे लास्ट टू डिजिट्स को हटा दूँ तो 1898 करोड़ का, मतलब 1893 करोड़ का। और पिछले सालों में क्या था, सॉरी पिछले क्वार्टर्स में क्या था, two two thousand one hundred crore के आसपास। और करंट ईयर में क्या बना, 1877 करोड़ के आसपास। मतलब ट्रेजरी जो है वो पिछले सालों की तुलना से थोड़ा सा कम हुआ, उसके साथ साथ और ईयर ऑफ ईयर बेसिस में भी कम हो गया। मगर दिक्कत वाला बात तो यहाँ पे नहीं है। दिक्कत वाला बात तो ऑब्वियसली कुछ खास देखने को मिला, जो पॉइंट्स मुझे बहुत शानदार लगा वो है कॉर्पोरेट बैंकिंग। तो दिक्कत यहाँ पे थोड़ा सा ख़त्म होता देखने को मिले, क्योंकि पिछले साल में था 2398 करोड़ का टोटल कॉर्पोरेट बैंकिंग से मार्केट से पैसा उठाए थे और आज वो बढ़ के हो चुके हैं 2916 करोड़ के आसपास। मतलब यहाँ पे कंपनी अच्छा खासा खुद के जर्नी को सेटलमेंट किया। उसके साथ साथ अगर देखेंगे तो retail banking, retail banking, banking में कंपनी के ऊपर देखिए पिछले सालों की तुलना से इस बार अच्छा खासा कंपनी के मार्केट से अच्छा खासा पैसा उठा पाए, जो पिछले क्वार्टर्स को कम बीट नहीं कर पाया मगर पिछले सालों को कंपनी बीट कर पाए है। ये सारे पॉइंट्स यही इंडिकेट करते हैं कि कंपनी के ऊपर मैनेजमेंट बहुत स्ट्रांग हो चुके हैं, इसको आगे ले जाने के लिए काफ़ी है। तो बाकी आप इस कंपनी के ऊपर किस तरीके से सोचते हैं मुझे जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि YES बैंक के ऊपर जब मैंने टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के हिसाब से देखा तो यहाँ पे एक पैटर्न क्रिएट हुआ, जिस तरीके से रेंज बने और बाइंग रेंज बने और बाइंग रेंज के हिसाब से जब नीचे आया तब इस जगह पे एंट्री बने और मैं इस हाई लेवल तक टारगेट लेने के लिए इंतजार करूँगा। अभी इस लेवल तक मैं टारगेट क्यों लूँगा उसके पीछे रीज़न मैं आपको बता दूँ, क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ों को आपको नोटिस करना होगा कि कंटिन्यूसली देखिए एक और दो, दो कैंडल बाइंग कैंडल बने, इसका टोटल रेंज निकल के आया thirty, thirty, two point five nine percent के आसपास। तो thirty two point five nine percent के आसपास टोटल रेंज बने। तो इस रेंज को जब मार्किंग किया तब मुझे ट्वेंटी परसेंट के ऊपर रेंज मिला, तो ये एक गुड पॉइंट्स है। दूसरी बात, कंपनी का फाइनेंशियल ठीक ठाक है, इसलिए मैंने जब भी इस लेवल को में आया तो एक डिसीजन लिया और मेरा डिसीजन फाइनली इस जगह पे जाकर फुलफिल हो सकता है। तो कब जाएगा, किस तरीके से जाएगा वो तो पता नहीं। और हाँ, ये सब रिक्सी ट्रेड है, तो प्लीज़ इस तरीके से ट्रेड लेने से पहले आपको एटलीस्ट दस साल बैक टेस्टिंग करके देखना होगा कि सही में इस तरीके से स्ट्रेटेजीज में दम है कि नहीं, क्योंकि मेरा खुद का ट्रेड है, मेरा खुद का रिक्सी ट्रेड है। तो प्लीज़ इस तरीके से ट्रेड लेने से पहले रिक्वेस्ट करूँगा आप एक बार रिसर्च करिए डीपली, उसके बाद काम करिए। ऐसे नहीं कि ब्लाइंडली किसी कंपनी के ऊपर काम कर लेंगे, ऐसे मत करिए। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड।
तो बेसिकली लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के ऊपर एक अपडेट है। आप सभी जानते हैं बांग्लादेश का हालत आज बहुत बुरी तरीके से ख़राब हो चुके हैं। बांग्लादेश में जो उसका जो पीएम था उन्होंने उन्होंने भी रिज़ाइन करने का कुछ अनाउंसमेंट किया है, क्योंकि बांग्लादेश में जो लगातार हो रहा है बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली प्रॉब्लम्स भी हो रहा है, क्योंकि स्टूडेंट रास्ते में उतर चुके हैं, बहुत सारे इश्यूज आ चुके हैं। आप जाकर बांग्लादेश का न्यूज़ देख सकते हैं। तो एलआईसी का जो बांग्लादेश से जो रेवेन्यू आ रहा था उसमें थोड़ा सा दिक्कत आएगा, क्योंकि एलआईसी एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया कि life insurance corporation of India closes Bangladesh, आप देख सकते हैं ऑफिस ड्यू टू अनरेस्ट, मतलब ऑब्वियसली ऑफिस को बंद कर दिया गया। देखिए मान के चलिए आपका एक दुकान है, अगर मान के चलिए कोविड जैसे सिचुएशन आ गया और आपके दुकान में ताला मतलब ताला लगाना पड़ा एटलीस्ट एक मंथ, तो क्या आपका बिजनेस सही में ईयरली जो इस तरीके से ग्रोथ हो रहा था क्या उस तरीके से ग्रोथ होगा? बिल्कुल नहीं ना। तो यहाँ पे बांग्लादेश में जो वो अभी सिचुएशन क्रिएट हुआ है सोशली पॉलिटिकली, तो उस जगह पे बांग्लादेश के जितने सारे एल का ऑफिस है उसको क्लोज करना पड़ा, मतलब बंद करना पड़ा। इसके चलते एल के ऊपर नेक्स्ट क्वार्टर में थोड़ा सा रेवेन्यूज में चेंजेस आता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि बिजनेस अगर थोड़ा सा बंद हुआ, देखिए जो पुराना कस्टमर है उसका जो इंस्टॉल मतलब इंस्टॉलमेंट है, उसका जो प्रीमियम है वो पेमेंट करेंगे, मगर जो नया कस्टमर एक्वायर करना था वो तो अभी होगा नहीं, क्योंकि ऑफिस तो बंद है। तो जिसके चलते एक प्रेशराइज तो बनता हुआ देखने को मिलेगा। तो क्या बांग्लादेश में बिजनेस बंद हो रहा है तो इसके लिए क्या कंपनी ख़त्म हो जाएगा? बिल्कुल नहीं। इंडिया में ही पूरा का पूरा कंपनी बिजनेस करते हैं। इस चीज़ों को सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा। आप अगर मार्केट शेयर के बारे में बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इंडिया में कितना 99.8% बिजनेस कर रहे हैं और रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में 0.2% यहाँ पे बांग्लादेश है। तो छोटा मोटा मतलब बिजनेस बाहर की कंट्रीज में हो रहा है, तो अगर इस बिजनेस बंद भी हो जाए तो भी कंपनी के ऊपर कोई भी खतरा नहीं है, क्योंकि इतना बड़ा कंपनी बिजनेस इंडिया में फैला के रखा है। तो एल जैसे कंपनी के ऊपर हर किसी का फोकस तो होना चाहिए, क्योंकि बिजनेस तो स्ट्रांग है, उसी के साथ साथ बिजनेस भी बहुत अलग लेवल में कंपनी जनरेट कर रहा है, क्योंकि इसका मार्केट शेयर के हिसाब से अगर सॉरी मैं एक बार आपको मार्केट शेयर के बारे में बात करूँ, आप देख सकते हैं कि मार्केट शेयर का कितना 66% न्यू बिजनेस प्रीमियम के ऊपर लाइफ इंश्योरेंस का मार्केट शेयर है, और उसके साथ साथ आ, जो numbers of groups of policies है 81%, number of individual policies 74%, premium market से उठा रहा है 72%। तो बिजनेस एक अलग लेवल में है, तो जिस लेवल से ग्रोथ ऑब्वियसली आएगा। तो एल के ऊपर जो चार्ट पैटर्न बना है उसके हिसाब से बात करूँ तो जब यहाँ पे एक रेंज स्टेट बना था, अभी जब भी मैं आपको बताया था कि इस तरीके से रेंज स्टेट में हमेशा मैं 20% के ऊपर रेंज बनता है तो ट्रेड लेता हूँ, तो नीचे आया, यहाँ पे एंट्री बना और फाइनली देखिए यहाँ पे टारगेट अचीव अचीव हो चुके हैं। तो बेस्ट तरीके से यहाँ पे एंट्री और टारगेट मिला था। और अभी मुझे लगता है कि जो नेक्स्ट मेरा टारगेट है वो 1306 इस लेवल तक मैं इंतजार करूँगा। क्यों? क्योंकि कंपनी पहले से ही एक कप विद हैंड पैटर्न्स का रेंज दे के रखा है, तो इस बेसिस में मैं इसके ऊपर कंटिन्यू करूँगा। हाँ, अभी थोड़ा सा प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि मार्केट में जो जिस तरीके से वोलेटिलिटी जिस तरीके से नेगेटिव सेंटीमेंट क्रिएट हुआ है, उस सेंटीमेंट के बेसिस में कंपनी में आगे बढ़ने में थोड़ा सा यहाँ पे प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिल सकता है। तो बाकी आपके क्या ओपिनियन है, आपके क्या राय है इस कंपनी के ऊपर, जरूर मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है टाटा पावर। देखिए टाटा पावर टाटा ग्रुप की एक, आ, एक ट्रस्टेड कंपनी है। टाटा पावर के ऊपर फाइनली क्वार्टर रिजल्ट मतलब आज के दिन ही आने वाला है। तो मैं रिजल्ट आया नहीं शाम तक, तो इसलिए मैंने करंट मार्केट प्राइस में वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया। तो जब रिजल्ट आएगा तो आपको पता चलेगा कि रिजल्ट किस तरीके से आने वाला है। तो जिस तरीके से कंपनी के सिचुएशन है, अगर टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो कंपनी एक ही जगह पे होल्ड कर रहा है, मतलब कंपनी के जो रिजल्ट है वो उतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं होगा। आ, पिछले सालों और पिछले क्वार्टर के तुलना से एक ही रेंज के हिसाब से प्रॉफिट होने का चांसेस है। सेल्स और रेवेन्यू और एक्सपेंस सब कुछ मिलाकर जो नेट प्रॉफिट है वो सेम टू सेम रेंज में होने का चांसेस देखने को मिल सकता है। तो इसके रिजल्ट आने के बाद ही मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा। उसके पहले टेक्निकली कुछ चार्ट पैटर्न्स का आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ। देखिए पहले एक क्या बना, शोल्डर बने, उसके बाद एक बिग हेड बने, उसके बाद एक शोल्डर बने, और इसको ब्रेकआउट भी किया। इसको ब्रेकआउट कंफर्मेशन करेगा तो मैं जरूर यहाँ पे एक ट्रेड लेने वाला हूँ। अभी आप कहेंगे सर यहाँ पे कप विथ हैंडल पैटर्न आपको, सॉरी शोल्डर और हेड कहाँ से मिला? देखिए शोल्डर का जो लो है उससे ज़्यादा लो कौन है, हेड है, मतलब शोल्डर के नीचे हेड बने, उसके बाद छोटा सा एक शोल्डर बने। तो इसका मतलब जो, उम, जिस तरीके से स्ट्रेटजीज बनना था वो स्ट्रेटजीज यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। उस स्ट्रेटजीज के बेसिस में मैं इस कंपनी को कंटिन्यू करना चाहता हूँ। तो बाकी आपकी क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। और लास्ट जो कंपनी है इस वीडियो में उसका नाम है जीआरपी लिमिटेड। तो जीआरपी लिमिटेड एक 1900 करोड़ का कंपनी है। बेसिकली इस कंपनी के ऊपर BONUS का अपडेट है। 12 तारीख को कंपनी एक के बदले आपको 3 शेयर देने जा रहा है, क्योंकि थ्री टू वन रेशियो का मतलब है एक के बदले 3 शेयर कंपनी आपको प-, देने वाला है। तो प्लीज़ इस कंपनी के ऊपर एक बार रिसर्च करिए, उसके बाद डिसीजन लीजिए, क्योंकि सिर्फ BONUS स्प्लिट देखकर काम करना बहुत बड़ा रिस्की बन सकता है। बाकी आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करना। और हाँ, मेरे वीडियो एजुकेशन पर्पस में था, कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, मैं कोई SEBI registered पर्सन नहीं हूँ। अगर आपको काम करना है तो सारी चीज़ों को सोचकर समझकर काम करना होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।